अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज 26 दिसंबर 2023 है, साल का इख्तिताम होते जा रहा है और हम एक नए साल की जानिब बढ़ते जा रहे हैं। तो आज की हमारी प्रेजेंटेशन बेसिकली एक सीरीज ऑफ प्रेजेंटेशन का पार्ट है, जिसमें मैं उन कंपनीज को कवर कर रहा हूँ सिर्फ और सिर्फ जिसमें मेरी डिटेल में रिसर्च है और जो मैं समझता हूँ कि एक अच्छी कंपनी होगी इन्वेस्टमेंट वाइज और और पोटेंशियल वाइज के आए 2024 के एंड तक के लिए। तो चलें प्रेजेंटेशन पे चलते हैं। प्रेजेंटेशन पे चलने से पहले आज की अगर मार्केट की बात करें, साढ़े तीन परसेंट अब करेक्शन आई है, जो कि काफ़ी एक्सपेक्टेड था करेक्शन के पॉइंट से, लेकिन इस पे ऐसे कोई घबराने वाली बात नहीं है। खासतौर पर जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर है वो इस तरह की चीज़ इस तरह के वक्त में उन शेयर्स को टारगेट करें जिन पे इनकी रिसर्च है। जैसे मुझे Engro, जैसे ये शेयर है, अगर कोई डिप मार रहा है साढ़े तीन परसेंट तक मार्केट गिरी, तो मेरे ख्याल में इस तरह के कम शेयर्स को उठाना चाहिए, खासतौर पर ये वाले शेयर्स प्लस जो सिग्निफिकेंट डिविडेंड देते हैं। प्रेजेंटेशन पे चलें तो हमारी प्रेजेंटेशन का फॉर्मेट वैसा ही है जैसे कि हमेशा होता है। पहले एजेंडा होगा जिसमें कंपनी ओवरव्यू को कवर करूंगा, Engro कॉर्पोरेशन की की इन्वेस्टमेंट्स को कवर करूंगा कि किस किस जगह इसकी इन्वेस्टमेंट्स हैं, फिर इसके फ्यूचर पोटेंशियल मतलब फ्यूचर में क्या हो, ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं जिसमें फ्यूचर में पॉजिटिव हो तो वो उसको कवर करूंगा। आखिरी में इसका रिजल्ट्स और फिर मेरा मेरी राय इस कंपनी के बारे में। कंपनी के बैकग्राउंड की बात करें कि Engro कॉर्पोरेशन दाऊद हरकुलिस की सब्सिडरी है और Engro कॉर्पोरेशन करता क्या है, बेसिकली एक इन्वेस्टमेंट कंपनी है, वो डिफरेंट सब्सिडरीज में इन्वेस्ट करता है और उन सब्सिडरीज से डिविडेंड और रॉयल्टी कमाता है। यही इसका मेन बिजनेस है। इसकी जो इन्वेस्टमेंट के डायमेंशन है वो चार डायमे-, चार सेक्टर्स में या चार डायमेंशंस बोल सकता हूँ मैं, उसमें इन्वेस्ट करता है, जिसमें पहला फूड एंड एग्रीकल्चर हो गया, दूसरा पेट्रोकेमिकल, तीसरा एनर्जी एंड इंफ्रास्ट्रक्चर, चौथा टेलीकॉम। तो इसके, इसके जितने भी करंटली जो पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट्स हैं वो इन चार डायमीटर्स में ही काम कर रहे हैं। फिर इसके अगर इसकी बात करें इसके लोन्स वगैरह और गेयरिंग रेशियो के, गेयरिंग रेशियो इसकी एक परसेंट से कम है, जिसकी वजह से बहुत ही पॉजिटिव इंडिकेटर है कंपनी के पॉइंट से, इन्वेस्टमेंट के पॉइंट से कि इसके पास कोई लोन नहीं है। और इसकी इनकम जैसे मैंने जिक्र किया कि डिविडेंड से कमाता है, रॉयल्टी से कमाता है, तो ये इसकी इनकम है। और ये इस तरह की कंपनी है जिसके वैल्यू ऑफ the share काफ़ी कांस्टेंट रहता है, रहता है। अगर थ्रू आउट द हिस्टोरिक देखें पिछले पाँच साल इतने सिग्निफिकेंट इंक्रीज और डिक्रीज नहीं आया, एक कांस्टेंट रहा इसकी वैल्यू। कैपिटल ग्रोथ के लिए फिलहाल आने वाले साल के लिए मुझे लगता है ये अच्छा शेयर होगा। एक तो इसकी वजह है इसके प्रोजेक्ट्स बड़े अच्छे हैं, तो जिस पर हम अभी आगे बात करते हैं। बाकी ये उसका उन लोगों के लिए भी अच्छा है जो बेसिकली एक्टिवली मॉनिटर नहीं करते और मार्केट में चाहते हैं बस इन्वेस्ट करना फिर रिटर्न आता रहे, तो उन लोगों के लिए भी ये शेयर अच्छा है।
अगर इसकी पोर्टफोलियो कंपनी की बात की जाए तो इसकी पोर्टफोलियो कंपनी से मुराद ये है कि Engro कॉर्पोरेशन ने किन कंपनीज में इन्वेस्ट किया हुआ है। सबसे पहले इसने जो इन्वेस्ट किया हुआ है Engro एनर्जी लिमिटेड, ये सोलर वगैरह पे काम कर रही है। दूसरा Engro इंफ्रास्ट्रक्चर लिमिटेड, ये टावर्स जो मोबाइल टावर्स होते हैं, कनेक्शन इंटरनेट टावर्स वगैरह इसके लिए। तीसरी ये Engro L N G N V, ये एल एन जी से रिलेटेड है, ये फूड से रिलेटेड है, ये पॉलीमर पता ही होगा आपको, और Fertilizer. Fertilizer इसका सबसे बड़ा, सबसे बड़ी इन्वेस्टमेंट है Fertilizer में, Engro Fertilizer में। तो ये इनकी कंपनी है। इनकी पोर्टफोलियो कंपनी के, के फ्यूचर या ऑनगोइंग प्रोजेक्ट जो है वो ये है कि सबसे पहले जो टावर वाली कंपनी थी Engro infrastructure infra share limited, वो बेसिकली इसका टारगेट है पाँच हज़ार से ज़्यादा टावर बनाने और करने और मार्केट शेयर कैप्चर करना है ज़्यादा से ज़्यादा। तो ये एक बेसिकली पॉजिटिव इंडिकेटर है अगर इनका ऑनगोइंग प्रोजेक्ट है, और तो जब ये मार्केट शेयर बढ़ेगा तो इवेंचुअली इनका रेवेन्यू भी बढ़ेगा उस कंपनी का, और वो कंपनी डिविडेंड की शक्ल में देगी। Mining expansion, basically mining expansion, renewable energy ऐसी, ये बेसिकली पाकिस्तान के करंट मसले हैं, ठीक है। उन ये जो पोर्टफोलियो कंपनीज हैं इन चीज़ों पे अगर काम कर रही है, रिन्यूएबल एनर्जी, ये शिप रिलेटेड और माइनिंग माइन एक्सपेंशन, तो इसका मतलब है जब ये इन इश्यूज पे काम कर रही है ना, तो डेफिनेटली इशू, इशू पे जो भी कंपनी काम करती है तो उसको पोटेंशियल होता है ग्रोथ का। तो जब ये कंपनी काम कर रही है तो ग्रोथ मिलेगी इसको, और जो ग्रोथ मिलेगी तो डिविडेंड की शक्ल में ट्रांसफर भी करेगी अपनी होल्डिंग कंपनी को, जो कि Engro कॉर्पोरेशन है। फाइनेंशियल रिजल्ट की बात करें, फाइनेंशियल रिजल्ट में एज सच कोई नई चीज़ नहीं है। जो हमें पॉजिटिव चीज़ नज़र आती है, जो उसकी ग्रोथ अगर देखा जाए, प्रॉफिट अगर फोर्टी थर्टी वन से फोर्टी तिरालीस अरब हो गया, और अगर हम डिटेल में जाए देखें तो किस वजह से हुआ है, तो बेसिकली उस वजह से हुआ है कि जो इनका बिजनेस एनर्जी डॉलर रिलेटेड है, तो उसकी डॉलर की वैल्यू बढ़ने की वजह से ना इसका बिजनेस बढ़ा है, अदरवाइज कोई और रीज़न नहीं है। इट्स जो इस साल गुजर, इस साल में आप तक फोर्टी सिक्स का डिविडेंड दे चुकी है कंपनी। कमाया इसने कमाया इतना नहीं जितना डिविडेंड दिया, लेकिन मैं समझता हूँ अभी आने वाले जो ईयर एंड का रिजल्ट फरवरी में होगा तो इसमें भी कोई ना कोई एक डिविडेंड ज़रूर देगी, क्योंकि इसका कैश भी अच्छा खासा पड़ा हुआ है। और जब वो देगी तब उस वक्त मार्केट में इन एंड मतलब एक प्रेशर नजर आएगा इसकी बाइंग पे, close to the board meeting, जो मेरे ख्याल में अमूमन फरवरी एंड या मार्च, अर्ली मार्च में होगी। बाकी प्रॉफिटेबिलिटी वाइज देखा जाए प्रॉफिट अच्छी है, मुझे ऐसी कोई इंडिकेशन नजर नहीं आती जिसमें मैं जिक्र करूँ, सब चीज़ नॉर्मल है। मेरा व्यू क्या है इस कंपनी के हवाले से, ये कंपनी बेसिकली एक तो कंपनी सबसे अच्छी चीज़ ये है कि सब ये ऐसी कंपनी है जिसकी मैनेजमेंट बहुत ही शानदार है। सिर्फ उन प्रोजेक्ट्स पे पैसा लगा रही है जिनमें इनको पोटेंशियल नज़र आता है, या उन प्रोजेक्ट्स पे लगा रही है जिसमें जो पाकिस्तान में कोई प्रॉब्लम सॉल्व कर रहा है कंपनी, उस तरह की जैसे कि ये सोलर पैनल्स हैं, तो इस तरह के प्रोजेक्ट्स में लगा रही है, जो जो कि एक बड़ी अच्छी इंडिकेशन है, क्योंकि फ्यूचर में इन इस सारी चीज़ों में बड़ा लॉन्ग टर्म में बड़ा बेनिफिट है।
और ये, ये मेरे हिसाब से ये Engro कॉर्पोरेशन में इन्वेस्टर, वो इन्वेस्टर जो सिर्फ चाहता है अपना पैसे लगा दे, मार्केट को रोज़ रेगुलरली वॉच नहीं कर सकता, कंपनी को वॉच नहीं कर सकता, मेरे हिसाब से इस ये कंपनी उसके लिए ही है कि वो अपना पैसा लगाए और बस सो जाए, या तो रेगुलर डिविडेंड मिलेंगे या थोड़ी थोड़ी ग्रोथ मिलेगी ओवर द टाइम। मेरे व्यू लॉन्ग टर्म के लिए बहुत अच्छा है बिकॉज उसके ऑनगोइंग प्रोजेक्ट्स इमीडिएटली इसका इम्पैक्ट नहीं आएगा जैसे सोलर एनर्जी वगैरह का, लेकिन लॉन्ग टर्म में आ जाएगा इसका इम्पैक्ट। तो जितने भी डिप, जैसे आज साढ़े तीन परसेंट मार्केट गिरी तो और मजीद अगर गिरती है तो <clears throat> इस, इस तरह की कंपनी, कंपनी को शॉर्ट शॉर्ट छोटे छोटे पीसेस में Buy करना चाहिए। फिलहाल स्टिल अब कंपनी तकरीबन टू एटी, एटी, मेरे ख्याल में टू एटी एट या टू एटी फोर पे थी जब मैं वीडियो बना रहा था। तो मैं समझता हूँ कि अगर मजीद गिरे तो Buy करो, कोई मसला नहीं है, ये अच्छी कंपनी। अच्छा, कंपनी अपने एनुअल अकाउंट्स तक फर, तकरीबन फरवरी की एंड में या मार्च की अर्ली मार्च में पब्लिश करेगी। तो मैं समझता हूँ कि जब ये पब्लिश करेगी तो इसका ईपीएस भी नज़र आएगा जो कि बहुत ज़्यादा बड़ा हो, बड़ा हुआ होगा। इसकी वजह ये कि इन्होंने Buy बैक कंप्लीट किया था। जब ईपीएस बढ़ेगा तो उसकी वैल्यूएशन भी इस हिसाब से चेंज हो जाएगी और इन्वेस्टर्स का भी एक अट्रैक्शन पॉइंट होगा कि इसका ईपीएस भी इतना बढ़ गया। तो मैं समझता हूँ कि इसको कंसिडर करना चाहिए और, और ये पॉजिटिव इंडिकेशन करेगा उस पॉइंट पे, प्लस प्रेशर भी करेगा बाइंग टाइम पे, उस टाइम पे बाइंग प्रेशर नजर आएगा। तो आप एक शॉर्ट टर्म भी अगर चाहें गेम करना चाहें कमा सकते हैं। दैट्स इट, यही मेरा व्यू है इस कंपनी के हवाले से। <clears throat> थ्रू आउट द ईयर कोई ऐसी और एक्टिविटी जो उन्होंने पब्लिकली बताई हो ऐसी कोई नहीं है जो मैं बताऊं और जो पॉजिटिव वैल्यू एडिट करे। That's it, thank you so much. अगर कोई वीडियो में कोई गलती हो तो लास्ट में शेयर करें, इंशाल्लाह मैं इसको करेक्ट uh, करूंगा और कुछ लर्न करूंगा। बाकी जिस भाई ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि मजीद इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस और टारगेटेड वीडियोस आपको मिलती रहे। थैंक यू, जज़ाकल्लाह, अस्सलाम वालेकुम।